गुरु जी, डिजास्टर के बारे में आपने बात कही। रामायण की जो कथा चालू होती है वो डिजास्टर से ही चालू होती है। कैकई के कारण राम को वनवास हो जाता है और कैकई की गिनती रामायण के one of the most negative characters में की जाती है। किंतु यह भी सत्य है कि कैकई के बिना यह रामायण की कथा कभी शुरू ही नहीं होती। तो क्या कैकई सही में दोषी थी और नेगेटिव कैरेक्टर्स का हमारी लाइफ में क्या औचित्य है, क्या इम्पोर्टेंस है?
वास्तव में धीरज जी, कैकेयी का चरित्र रामायण का बहुत अद्भुत चरित्र है, बहुत जटिल भी है। अगर गौर से देखें तो आप पाएंगे कि कैकेयी हमेशा अपने कार्य से, व्यवहार से दशरथ का दिल जीत लेती थी। दशरथ जी उसे बहुत प्यार भी करते थे। निस्संदेह उसमें अद्भुत गुण थे, अन्यथा दशरथ का इतना अधिक प्रेम प्राप्त कर पाना संभव नहीं होता। इसके अलावा वो वीर योद्धा भी थी। जैसा कि उसे ऋषि से वरदान प्राप्त हुआ था, उसके एक हाथ में वज्र जैसी शक्ति थी और एक अवसर पर जब राजा दशरथ के साथ युद्ध में गई थी, उस समय दशरथ के रथ का पहिया टूट जाने पर उसने अपनी उंगली उस पहिए में लगा दी थी, जिसके कारण दशरथ की जान बची थी और युद्ध में सफलता प्राप्त हो सकी थी। और उस अवसर पर जो इतना महत्वपूर्ण योगदान कैकेयी ने दिया था, उसके कारण ही उन्होंने दो वरदान देने का वचन दिया था और उसी वरदान के परिणाम स्वरूप राम का वनवास और भरत को राज्याभिषेक किए जाने की मांग की गई थी। अब प्रश्न उठता है कि कैकेयी का ऐसा चरित्र वास्तव में था या किसी विशेष परिस्थिति के कारण हुआ? निस्संदेह रामायण एक अद्भुत महाकाव्य है और इस महाकाव्य के संदेश को जनता के हृदय तक पहुंचाने के लिए कुछ अभीष्ट पात्रों का चयन करना पड़ा, जिसकी भूमिका के रूप में कैकेयी के इस चरित्र को लाना अपरिहार्य हो गया। इसलिए इस पर किसी भी प्रकार से जजमेंटल होना या उसके चरित्र पर निर्णय आरोपित करना तर्कसंगत नहीं प्रतीत होता है। फिर भी भूमिका उसकी नकारात्मक थी, भूमिका उसकी सामाजिक मूल्यों और मान्यताओं के विपरीत थी और उसको उजागर करने के रूप में, ऐसे पात्र के रूप में इस भूमिका को उसे निभाना पड़ा। और वास्तव में कैकेयी का सारा दोष, कैकेयी का सारा निर्णय मंथरा के माध्यम से प्रभावित हुआ, जो उसकी दासी थी। जैसा महाकाव्य में उल्लेख है, शनि के दुष्प्रभावों के कारण मंथरा ने एक ऐसी चाल चली, एक ऐसी गलत भूमिका निभाई, एक ऐसी सलाहकार की स्थिति में हुई। मंथरा की नकारात्मक भूमिका के कारण कैकेयी को विवश होकर के इस तरह के वरदान मांगने को विवश होना पड़ा। जैसा कि गौर से देखने पे पता चलता है, कैकेयी राम को भी बहुत प्रेम करती थी और उस प्रेम का ही परिणाम था कि वरदान मांगने के बाद भी जब भरत ने स्वयं का राज्याभिषेक करने से इनकार कर दिया और ये भी संकल्प लिया कि पूरे जीवन में वो कैकेयी को माँ के रूप में संबोधित नहीं करेगा, तो वास्तव में भरत का ये निर्णय निश्चित रूप से सिद्ध करता है कि कैकेयी ने जिस पुत्र को जन्म दिया था, कैकेयी के खून में, कैकेयी के प्राणों में, कैकेयी की वृत्तियों में जरूर ऐसे सात्विक गुण वृत्तियां रही होगी जिसके परिणाम स्वरूप ही भरत ऐसे महत्वपूर्ण निर्णय ले सका।